पतिजगर भिलाई निवासी डॉक्टर बीना सिंग ने अनिक लगवथाओं को वरनी क्या है उनकी हर कहानी एक नई प्रेना देती नजर आती है ऐसी ही एक कहानी हिम्मत हम आपको संग्षिप में सुना रहे हैं इस कहानी का उद्देश उन्होंने अपनी जुवाईं बताई सिवा और मन में ये खयाल आ रहा था कि पिताजी के मृतियों के बाद उसने घर में ट्यूशन पढ़ाना शुरू किया पिर एक स्कूल में भी नौकरी की घर की ट्यूशन और स्कूल की पढ़ाई से मा अपनी तीन बहने और एक भाई का खट चला कर सब को पढ़ाया लिखा और शादी भी की आज सब अपने अपने ग्रहस्ती जीवन में व्यस्त हो गए मा को बेटी का त्याग का ना ग्यान हुआ ना भाई बहनों का सब का यही कहना था कथन था ये तो तुम नहीं करती तो कौन करता आखिर तुम तो सबसे बड़ी थी उनके लिए बाद बस इतनी किसी थी ये सुनकर देवी का बहुत आहत होई इतना करने के बाद भी आज क्या मिला जहां मान सम्मान ना हो अब इस रिष्टे में जिने से बहतर है आत्म हत्या ही कर लो फिर उसकी नजर टीले के दरार पर पड़ गई जहां कोमल सी हरी हरी दूब घास निकल कर मुस्कुरा रही थी दूब तो देवतां को चड़ता है लेकिन इतने कष्ट के बाद अचानक एक हिम्मत देवगी के अंदर पैदा हुई और वह खड़ी हुई मुझे भी हिम्मत करना है और जीना है बिलकुल इस दूब की तरह तो ये प्रेणा देती हुई लगु कथा है डॉक्टर बीना सिंग की जुबानी मैं डॉक्टर बीना सिंग रागी अपनी इस्वरचित लगुकता हिम्मत से समाज को अपने चाहने वाले को एक संदेश देना चाहती हुँ कि हमें कभी भी किसी के भाकावे में नहीं आना चाहिए कोई यदितारिप की पूल वाने तो उसकी भाका तो उससे मायूस भी नहीं होना चाहिए बलकि हमें अपनी राह पर द्रिड़ता के साथ अटलता के साथ अपने कारे को अंजाम देने के लिए ततपर रहना चाहिए और यहीं हिम्मत काम आती है और हिम्मत की तुसता जै होती है शुक्रिया डॉक्टर बीना सिंग रागी